नमस्कार, मैं हूं Jayshree Nagda और आप देख रहे हैं CBC news Rajasthan. Rajasthan Congress के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि भाजपा से कौन डरता है, हम तो इनके षड्यंत्र से नहीं डर रहे। वे बोले, जनता अब सब समझ गई है और जवाब देगी। 9 अगस्त को बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम में Congress नेता राहुल गांधी की सभा होने वाली है और उसी को लेकर Vagad में डेरा डालने आए डोटासरा ने आज सवेरे Udaipur के सर्किट हाउस में मीडिया से ये बातचीत की। बाद में वे डूंगरपुर के लिए रवाना हो गए और अब वे बांसवाड़ा जिले में ही रहकर राहुल की सभा की तैयारियों पर नजर रखेंगे। एक सवाल के जवाब में डोटासरा कहते हैं कि मानगढ़ धाम पहाड़ी क्षेत्र पर है, लोगों के आने में चिंता नहीं है, इतने लोग आएंगे, लाइनें लगेंगी, उनकी व्यवस्था कैसे होगी इसकी चिंता थी। वे बोले, लोग तो स्वयं ही मानगढ़ धाम पर आएंगे। डोटासरा ने कहा कि Congress का आदिवासियों के साथ गहरा लगाव है। भाजपा की केंद्र में सरकार ने 9 साल में आदिवासियों के लिए कुछ नहीं किया, जबकि Congress ने सरकार में रहते हुए बहुत कुछ किया है। डोटासरा ने कहा है कि भाजपा चाहती है कि हमारे पिच पर खेले, जबकि हम चाहते हैं कि विकास के पिच पर खेले। हमारी सरकार ने राजस्थान में जो काम किए हैं उस पर खेलेंगे, कोरोना के बेहतर मैनेजमेंट पर खेलेंगे। भाजपा की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इनके चक्कर में पहले कोई आ गया होगा, अब हम नहीं आने वाले। एक सवाल पर डोटासरा ने कहा कि भाजपा के मेरे प्रति आक्रामक होने न होने से मेरे क्या फर्क पड़ेगा, मैं भाजपा के सामने ही लड़ा हूं। 3 बार भाजपा के उम्मीदवार मेरे सामने थे, उन्होंने मेरे को निर्विरोध थोड़ी छोड़ा। वे बोले कि भाजपा आरएसएस अपना काम करेंगी, हम अपना काम करेंगे। बोले, हमारी सरकार की योजनाएं हमारा काम ही तो बोलेगा, भाजपा वाले क्या मुकाबला करेंगे हमारा, इनका काम ही क्या है। कोई 4.5 साल में किसी भाजपा के आदमी को हमारी योजना की कमी खामी बताते किसी ने देखा है क्या? किसी ने राजस्थान के 25 में से 25 सांसदों को काम करते देखा है क्या? वे बोले, भाजपा से कौन डरता है, इनके षड्यंत्र से हम नहीं डरते।